Class fifth lesson 14 Bees. सबसे पहले इसमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं two. Name some sweet edible item provided by nature. Means कि ऐसा कोई खाद्य पदार्थ खाने वाला ऐसा कोई स्वीट बताइए, कुछ नाम बताइए जो प्रकृति द्वारा, नेचर द्वारा हमें प्रोवाइड किया कराया गया हो, है ना, जो हमें मिलता मिला हो। How do you get honey? आप हनी कैसे प्राप्त करते हैं, हनी जो है वो आपको कैसे मिलती है, ठीक है, ये बताना है। ठीक है, तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा ये मधुमक्खी का छत्ता हमको दिखाई दे रहा है, है ना, दिख रहा है ना। ठीक है, तो हम पढ़ते हैं यहाँ से। You know that bees hum, you also know that bees make honey. आप जानते हैं कि मधुमक्खियाँ क्या करती हैं, गुनगुनाती हैं ना, गुनगुनाहट होती है उनके अंदर। जहाँ भी मधुमक्खी का छत्ता लगा रहता है वहाँ पे आपको एक साउंड सुनाई देता है, बहुत ही अच्छा प्यारा सा ना। और आप ये भी जानते हैं कि हनी बनाती हैं वो, है ना, वो शहद बनाती हैं। Some of you may have been stung by a bee, but do you know why bees hum sting और डांस। मीन्स कि जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो क्या करती हैं, कभी आपको मधुमक्खी ने काटा भी होगा, है ना, डंक भी मारा होगा, और आपको पता है कि मधुमक्खियाँ क्यों साउंड करती हैं, वो इस तरह से क्यों गुनगुनाती हैं और क्यों वो डंक मारती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। On a warm summer morning you may see numerous bees humming around from flower to flower. यानी कि एक वार्म समर का जो टाइम है, यानी कि गर्मी के मौसम में वार्म जो मॉर्निंग होती है उसमें बहुत सारी जो बीज हैं, बहुत सारी मधुमक्खियाँ हैं, एक जगह वो क्या करती हैं, फू-, एक फूल से दूसरे फूल, एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे वो जाती हैं, और गुनगुनाते हुए वो जाती हैं, ठीक है, बैठती हैं। They make endless trip to collect nectar and pollen. उनकी जो यात्रा रहती है, वो उनकी जो ट्रिप रहती है वो एंडलेस रहती है, अंतहीन वो ऐसा करती हैं। और नेक्टर मीन्स क्या होता है, मीठा रस, जिसे वो मधुर जो रस होता है जिसे वो फूलों से लेती हैं। और पोलन मीन्स क्या होता है, पोलन मीन्स पराग होता है, ठीक है। जो परागकण होती है ना फ्लावर के ऊपर जो येलो कलर की छोटे छोटे, तो वो पाउडर टाइप का जो होता है उसको पोलन बोला जाता है। The collected nectar is taken to a hive and changed into honey. वो क्या करते हैं, मधुमक्खियाँ जो होती हैं, नेक्टर जो होता है यानी कि जो मीठा रस होता है उसको वो क्या करती हैं, मधुमक्खी के छत्ता जो रहता है छत्ते तक ले जाती हैं और छत्ते के पास, छत्ते में उसको हनी के रूप में वो परिवर्तित कर देती हैं, उसको चेंज कर देती हैं। Bees work very hard to make honey. Honey को बनाने में वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत करती हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ता। Next paragraph, a beehive may look like a cluster of bees sitting together in hundreds, but it is not so. Each beehive is a highly organized unit. Means कि जो मधुमक्खी का छत्ता होता है, है ना, उसमें हम देखते हैं बहुत सारी मधुमक्खियाँ जो हैं वो बैठी हुई होती हैं, हमको दिखती हैं कि एक जगह वो बैठी हुई हैं, बट ऐसा नहीं है, वो सिर्फ ऐसा दिखता है, है ना, ऐसा होता नहीं है, बल्कि उसमें क्या होता है, बहुत सारी मतलब सेल्स टाइप की होती हैं, ठीक है। वो मधुमक्खी का जो छत्ता रहता है वो बहुत ऑर्गेनाइज्ड होता है ना, वो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड रहती हैं मधुमक्खियाँ, एक साथ रहती हैं। There is a queen bee in each beehive, मतलब जो भी मधुमक्खी का छत्ता रहता है पूरा उसमें एक क्वीन होती है, एक रानी मधुमक्खी भी होती है, ठीक है। There are numerous male bees called drones. उसमें क्या मेल जो भी बीज होती हैं, नर मधुमक्खियाँ भी होती हैं, उनको ड्रोन्स बोला जाता है। They are worker बीज, वो कार्यकर्ता भी मतलब वर्कर बीज होती हैं जो काम करती हैं। A hive can not have more than one queen bee. एक मधुमक्खी में केवल ए, एक ही वो होती है रानी क्वीन, क्वीन जो भी होती है, ठीक है, मधुमक्खी होती है, रानी मधुमक्खी सिर्फ एक ही होती है, एक से ज़्यादा नहीं हो सकती। The queen can be recognised by her shape and size. उसकी जो आकार रहता है, उसका शेप और साइज़ होता है, उससे वो अलग ही पहचान में आ जाती है कि ये रानी मधुमक्खी है, रानी जो भी है, ठीक है। She can lay up to three hundred eggs a day, which is about ten eggs every five minutes. यानी कि वह जो होती है वो क्या करती है कि एक दिन में मधुमक्खी कितने थ्री थाउजेंड यानी कि तीन हज़ार पर डे वो एग देती है, एग्स देती है। और अगर इसको हम और अलग तरीके से सोचें तो एवरी फाइव मिनट, यानी कि हर पाँच मिनट में कितने टेन एग्स वो देती है। ठीक है, आगे देखो, the worker bees are builders and repairers, cleaners and honey collectors, feeders and nurses. यानी कि जो वर्कर बीज होती हैं उनमें कौन कौन से होती हैं, रिपेयर्स होती हैं जो मधुमक्खी के छत्ते को रिपेयर करती हैं, क्लीनर्स मतलब साफ़ सफाई करने वाले, हनी कलेक्टर्स जो हनी को कलेक्ट करती हैं उधर से वो लेके आती हैं, है ना, नेक्टर लेके जो आते हैं नेक्टर कलेक्ट करने वाले, ठीक है, फीडर्स एंड नर्सेज जो देख रेख करने वाले भी उसमें होती हैं, ठीक है। The builders and repairers make wax, builders और रिपेयर्स जो होती हैं वो क्या बनाती हैं, वैक्स बनाती हैं, उसको गूंथते हैं ना, जो उसको एक तरह से मौन मौन भी, मोम भी बोला जाता है, मोम होता है मधुमक्खी जो होता है, बीस का जो छत्ता होता है उसमें मोम बनता है, ठीक है, उसको वैक्स बोला जाता है। They knead and mould the wax and make cells in the hive, यानी कि जो मोम का उसमें बहुत सारी सेल्स बनती हैं ना, वो बनाती हैं। Some bees have the duty of duty of duty to clean the cells to receive new eggs, ठीक है। कुछ मधुमक्खियाँ जो होती हैं उनकी ड्यूटी रहती है क्या करने का, न्यू एग्स जो है उनको देने का, है ना, नए नए जो अंडे होते हैं एग्स देने की उनकी ड्यूटी होती है। The nurses and feeders feed the larva, they make bee bread with pollen and honey, यानी कि कुछ लोगों आ, कुछ को जो लार्वा जो लार्वा होता है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, उनका उनका काम रहता है कि उनको खिलाना है ना, किस तरह से, है ना। The young larva are fed on bee milk, each bee has to perform all these duties during its life time. ये जो ड्यूटीज़ होती हैं सबकी अलग अलग ड्यूटीज़ होती हैं ना, कोई साफ़ सफाई कर रहा है, कोई सेल्स डेवलप कर रहा है, सेल्स बना रहा है मधुमक्खी के छत्ते में, कोई हनी कलेक्ट कर रहा है, कोई एग्स दे रहा है। तो ये जो ड्यूटीज़ होती हैं वो लाइफ टाइम के लिए रहती हैं उनकी, जब तक वो ज़िंदा रहती हैं तब तक वो उन्हें ये करना पड़ता है। ठीक है, तो आगे पढ़ते हैं। Sometimes a beehive gets so overcrowded that a cluster of bees has to leave the hive With the queen to establish a new colony. मतलब क्या है कि जब हम जानते हैं कभी-कभी मतलब बहुत एक साथ बहुत सारी बीज हो जाती हैं एक ही छत्ते पर, तो क्या करना पड़ता है फिर उनको वहाँ बहुत सारी बीज हो जाती हैं, बहुत सारी भीड़ जब हो जाती है एक छत्ते पर, तो उनको फिर रानी मधुमक्खी के साथ दूसरा छत्ता जो है वो दूसरी जगह तलाशनी पड़ती है, दूसरे जगह वो उनको जाना पड़ता है। दिस इज़ कॉल्ड स्वार्मिंग, ठीक है, इसको स्वार्मिंग बोलते हैं, ठीक है। Before finding a suitable spot for a new hive, the swarm settles down on the branch of a tree. Some of the bees form a search party and fly off to find a new spot. नया जो प्लेस है वो खोजने के लिए क्या करते हैं, वो एक सर्च पार्टी बनाते हैं, ठीक है। और एक जब तक उन्हें एक अच्छी जगह नहीं मिल जाती, एक सुटेबल स्पॉट नहीं मिल जाता आ, बनाने के लिए, तब तक वो छत्ता बनाने के लिए तब तक वो उसको सर्च करती रहती हैं। Once the spot has been located they fly back to the swarm. यानी कि जब उनको एक अच्छा और सेफ़ जो जगह मिल जाती है, उनको खाने लायक कोई एक अच्छी जगह जहाँ पे खाने की उचित व्यवस्था होती है, ऐसा कोई प्लेस मिल जाता है, तो वो क्या करती हैं, फिर वो वापस आती हैं अपने और सबको इकट्ठा करने के लिए ना, एक जगह से दूसरी जगह वो ले जाती हैं सबको, ठीक है। And then a dance way begins. This dance is intended to direct the swarm to the new spot. फिर क्या होता है, वो एक अलग तरह का विशेष किस्म का डांस करती हैं, ठीक है। वो डांस जो होता है वो अलग तरह का होता है और वो डांस अलग ही होता है, ठीक है। उस डांस को जो है वो डांस करते हुए वहाँ तक जाती हैं ताकि सभी लोग उस रास्ते को देख लें कि कहाँ पे वो है, ठीक है। When a bee finds a good source of food it lets the other bees know by a dance. मतलब जब खाने का जो नया प्लेस रहता है जहाँ उन्हें खाने की व्यवस्था मिल जाती है, नया जो सोर्स रहता है, उस जगह को बताने के लिए वो डांस करती हैं, ठीक है। सभी जो मधुमक्खियाँ होती हैं उनको वहाँ तक वो ले जाती हैं अपने डांस के ज़रिए। If the source is close by the bee dances the round dance. अगर पास में ही कहीं पे है, है ना, वो जो सोर्स है उनका जो प्लेस है, तो वो क्या करती हैं कि रा, राउंड डांस करती हैं, गोल गोल घूमते हुए राउंड डांस करती हैं। If it is more than ninety metres away the dance changes to a wagtail dance. ठीक है, तो यानी कि अगर 90 मीटर से ज़्यादा दूर अगर वो प्लेस है तो वो एक वैगटेल डांस करती हैं। ठीक है, the bees begin to move in a kind of figure of eight. वो एट जो होता है ना, एट एक नंबर होता है, तो एट के जैसे वो बना लेती हैं, अपनी आकृति बना लेती हैं और ऐसे डांस करते हुए वो जाती हैं। If it is very far away the dance lasts much longer. अगर कहीं दूर जो है प्लेस है, है ना, दूर कहीं ज़्यादा उनका प्लेस है, तो वो क्या करती हैं, फिर वो बहुत देर तक डांस करती हैं। If it is somewhere above the bees fly vertically upwards, यानी कि जो मधुमक्खियाँ होती हैं, जो बीज होती हैं, वो अगर ऊपर की तरफ है ना, तो वो अलग तरीके का डांस अलग अलग कंडीशन में अलग अलग तरह का डांस करती हैं। After understanding the style of the dance they move out of find to find the source of food. यानी कि अलग अलग तरह का डांस करती हैं वो। ऊपर की तरफ अगर मान लो कुछ वो है तो वो ऊपर की तरफ डांस करती हैं ना, ऊपर की तरफ जाते हुए दिखाती हैं। अगर छत्ता ऊंचाई पर है, मतलब ऊंचाई पर अगर कोई प्लेस है, छत्ता उन्हें ऊंचाई पर बनाना है तो वो ऊपर की तरफ डांस करती हैं ना। और after understanding the style of the dance they move out to find the source of food. जब तक उन्हें सोर्स फूड जो है, आ, मतलब फूड का जो सोर्स है, है ना, जहाँ पे उनको बेटर जो प्लेस मिला है वहाँ तक वो नहीं पहुँच जाती, तब तक वो डांस करती रहती है ना। डांस करके ही वो अपनी और मधुमक्खियों को वो समझाती हैं, है ना, कि यहाँ पे प्लेस है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Nature has equipped every creature with a system to protect itself. A bee's weapon is its sting. A sting has two poison sacs. The poison is pumped from these sacs into the wound when the bee sting a living beings. Means क्या है कि उनका जो हर व्यक्ति को क्या करते हैं कि ये नेचर ने अपना प्रोटेक्शन के लिए, अपनी सेफ्टी के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए कुछ औजार दिया है, हथियार दिया है। इसी तरह से उनका जो डंक होता है बीज का, तो वो क्या क्या उनका यंत्र है, उनका हथियार है उन, अपने आप की रक्षा करने के लिए। उसमें टू जो है वो होती हैं, हाँ, थैली होती है ना, झिल्ली एक तरह की होती है, उसमें पॉइज़न होता है, एक तरह का जहर होता है। ठीक है, तो आगे हम पढ़ते हैं। वो अपने वो क्या करती हैं, जहाँ जिसको वो पंप के थ्रू वो अपने जिसको डंक मारती हैं उसमें वो पॉइजन जो होता है वो भी चला जाता है। The sting has small barbs on it, thus the sting and the poison sacs are left behind in the skin of the victim. Victim means वो व्यक्ति जो उन पर अटैक करता है, जो उन पर हमला करता है, उसको क्या करती हैं वो, उसकी जो स्किन होती है उसमें वो त्वचा में डंक मार देती हैं, ठीक है, और उसमें वो पॉइजन भी उसमें चला जाता है, ठीक है। The poison causes pain and swelling in the skin. तो जो स्किन रहती है जहाँ पे डंक मारती है मधुमक्खी, वहाँ पे क्या होता है, स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है और बहुत सारा पेन भी होता है। But the poor bee dies shortly after it loses its sting. लेकिन कुछ जो कमज़ोर मधुमक्खियाँ होती हैं वो डंक मारने के बाद वो भी उनकी भी डेथ हो जाती है। In every beehive there are some guard bees that protect the hive. यानी कि हर मधुमक्खी के छत्ते में क्या होती हैं, कुछ गार्ड मधुमक्खियाँ भी होती हैं जो उसको प्रोटेक्ट करती हैं, उसको सुरक्षा करती हैं, ठीक। They spread a smell that makes them aggressive and they attack the enemy. यानी कि जो एक विशेष किस्म की दुर्गंध, एक स्मेल होती है, वो स्मेल जो है वो फैला देते हैं वो, और फिर सभी उससे क्या होते हैं, अग्रेसिव हो जाते हैं और मतलब आक्रामक हो जाते हैं और एनिमी जो दुश्मन रहता है उस पर अटैक कर देते हैं। The bees can also taste like human being. इंसान की तरह वो भी टेस्ट ले सकती हैं, स्वाद चख सकती हैं। Their taste organ are situated in their mouth, antennas and forelegs. उनका जो टेस्ट का जो ऑर्गन होता है, टेस्ट लेने का जो ऑर्गन होता है वो क्या होता है, माउथ, उनका मुंह होता है, एंटीना होता है और फोर लेग्स होती हैं, ठीक है। They can taste sweet, sour, salty and bitter things. वो खारा, मीठा और खट्टा ये सब वो टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, स्वाद चख सकते हैं। But bees do not have a good eye sight. यानी कि उनका देखने की क्षमता जो होती है वो उनकी बहुत कम होती है। They often depend on their sense of smell to identity various objects. क्या होता है, उनको स्मेल यानी कि अपने सूंघने की जो क्षमता होती है उस पर ही डिपेंड रहना पड़ता है, ठीक है। The humble little bee is actually a clever insect.
It is social and lives in a large community. ये सामाजिक होती हैं और ये बड़ी एक साथ रहती हैं ना, बड़ी कम्युनिटी में रहती हैं, ठीक है। The bees of a hive live in harmony. They are hard working and dutiful. We ought to learn a lesson from the bees. यानी कि मधुमक्खियाँ जो होती हैं वो एक साथ रहती हैं, अपने छत्ते में रहती हैं और ये बहुत हार्ड वर्कर होती हैं और ड्यूटीफुल ड्यूटीफुल रहती हैं, ठीक है। अपने कर्तव्य के प्रति ये कर्तव्यनिष्ठ होती हैं। साथ में इनसे हम ये सीख सकती हैं। ठीक है बच्चों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।